मेरा नाम वत्सला विनय श्रीवास्तव है। मैं Lucknow से ही बिलोंग करती हूँ। मुझे इस बीमारी का पता 2020 में पता चला तो कि मुझे ADPKD है। इसका इलाज मेरा 6-7 महीने PGI में चला। फिर उसके बाद पेंडेमिक की वजह से मुझे काफ़ी परेशानियां झेलनी पड़ी। वहाँ पे हर बार RT-PCR करा के जाओ, डॉक्टर्स की लंबी लंबी लाइंस, तो वो मुझे बहुत ही हेक्टिक लगता था और हर बार मैं बहुत परेशान हो जाती थी। तो Dr Venkatesh के बारे में मुझे पहले से ही पता था, वो PGI में मैं उनको जानती थी। तो बाद में पता चला कि Dr Venkatesh यहाँ प्रिसीजन में आ चुके हैं, ज्वाइन कर लिया है। तो फिर मैं उन्हीं के वजह से यहाँ आई और फर्स्ट टाइम मैं प्रिसीजन आई। प्रिसीजन आके मुझे Dr Venkatesh ने बहुत ही प्रोत्साहित किया, मोटिवेट किया कि आप जो है कोई डरने की बात नहीं है और आप ट्रांसप्लांट के लिए मन बना लो। फिर धीरे धीरे मेरी दिन पर दिन तबीयत ख़राब ही होती चली गई और मुझे CRF मतलब क्रॉनिक रेनल फेल्योर की तरफ मैं बढ़ गई। उसके बाद मेरे पास कोई रास्ता नहीं था, मेरी दोनों किडनी निकालनी पड़ी और इसको एक टर्म में नेफ्रेक्टमी कहते हैं, जिसकी वजह से मैं 3-4 महीने डायलिसिस पे रही। उसके बाद स्टेज 1, 2, 3, 4 ये 4 स्टेज होती हैं, उसके टेस्ट वगैरह होते होते करीब 20 दिन लगे और उसके बाद मुझे 27 जून की डेट मिली ट्रांसप्लांट की। और इस बीच जो है डॉक्टर मिश्रा और उनकी doctor Aditya, doctor Avneet, doctor Gaurav, इन सब ने जो है मेरी काफ़ी मुझे प्रोत्साहित किया। डॉक्टर मिश्रा ने यहाँ तक कहा कि आप सब परेशानियाँ मेरे ऊपर छोड़ दो और आप बस हंसते रहो। ये सुन के मुझे बड़ा ही अंदर से एक प्रोत्साहन मिला कि अगर एक डॉक्टर इस तरह की पॉजिटिव बातें कर सकते हैं तो मैं क्यों नहीं पॉजिटिव रहूं। तो ये सोच के मैंने पूरा मन बना लिया कि मैं ट्रांसप्लांट यहीं कराऊंगी। और बल्कि मेरा ट्रांसप्लांट कोई आसान बात नहीं थी, क्योंकि मेरी मम्मी की, जो कि मेरी डोनर थी, उनकी काफ़ी एज हो चुकी थी, 68 प्लस मेरा और मेरी मम्मी का ब्लड ग्रुप भी सेम नहीं था। मैं O positive और मम्मी A negative. लेकिन फिर भी डॉक्टर्स ने ये सब जानकर भी मेरा केस लिया और उन्होंने मुझसे कहा कि देखिए आपके पास दो रास्ते हैं, एक रास्ता तो आपका बंद है और दूसरा रास्ता सिर्फ ट्रांसप्लांट का है, तो आपको पूरी हिम्मत और हौसले से इस पे आगे बढ़ना है। फिर मेरे हाथ में फिस्टुला नहीं बन रहा था PGI में, तो वो ये भी चीज़ मना हो गई थी वहाँ पे कलर डॉपलर के थ्रू। फिर यहाँ डॉक्टर गौरव ने और डॉक्टर मिश्रा ने ये असंभव भी संभव कर दिखाया। फिर मुझे और ज़्यादा विश्वास हो गया इनकी तरफ कि अगर यहाँ पे इतना अच्छा ये लोग करते हैं और मुझे जो है एक ही बार में मतलब इन्होंने मेरा फिस्टुला बिल्कुल वर्किंग कंडीशन में आ गया और मेरी डायलिसिस स्टार्ट हो गई। तो मुझे मेरा भरोसा एक के बाद एक और मज़बूत होता चला गया और मैं दिन प्रतिदिन ये सोचने लगी कि अब ट्रांसप्लांट की तरफ मुझे बढ़ना है। ट्रांसप्लांट की डेट मुझे 27 जून की मिली और 27 जून को मेरा ट्रांसप्लांट हुआ। 5 से 6 दिन मुझे KTU में रखा गया, जहाँ पे मेरी इतनी केयर हुई। मैं तहे दिल से यहाँ के nursing staff, KTU staff, dialysis staff की आभारी हूँ, जिन्होंने मेरा इतना अच्छा केयर किया कि मैं कुछ ही दिन में बिल्कुल फिट हो गई। और आज 20वां दिन है, मैं आप सबके सामने बैठी हूँ और यही शुभकामना के साथ मैं कहना चाहूँगी कि प्रेसिजन हॉस्पिटल एक ऐसी जगह है जहाँ लोग अपनी तकलीफ़ें लेके आते हैं और मुस्कुराते हुए जाते हैं। मैं तहे दिल से पूरी टीम की शुक्रिया अदा करती हूँ कि जैसे उन्होंने मेरा केस लिया और मुझे इस काबिल बनाया कि मैं आज नई ज़िंदगी जी रही हूँ, उसी तरह ये टीम सबकी ऐसे ही मदद करती रहे और आगे बढ़ती रहे। Thank you.